उत्राखंड में फिल्म बत्ती गुल मीटर चालू की सूटिंग कर रहे एक्टर साहिद कपूर मुंबई लोड़ते ही पतनी मीरा राजबूत के साथ क्लिनिक पहुंचे डॉंक्टर से मिलने के बाद इस कपल ने रहस्तरा में साथ लंच किया और क्वालिटी टाइम भी बिताया जब से इनकी साउटिंग की तस्वीरे सोसल मीडिया पर आई हैं उसी समय से क्यास लगाए जा रहे हैं कि ये सेलिबरिटी कपल दूसरे बच्चे की प्लानिंग कर रहा है दर असल पिछले साल तक इंटर्व्यू में मीरा राजबूत ने कहा था कि वो जल्द दूसरे बच्चे की प्लानिंग करेंगी और उसके बाद ही अपने करियर पर फोकस कर पाएंगी अपना फ्यूचर प्लान सेर करते हुए मीरा ने कहा था कि हां मैं काम करना चाहूंगी खास कर लाइफ स्टैल या फूड जैसी क्रियेटिव फिल्ड में लेकिन ऐसा काम करूंगी जिसमें मुझे फैमली के साथ टाइम स्पेंड करने का मौका मिले इसके अलावा जब मीरा से ये सवाल पूंच गया कि वो अपना काम कब सुरू करेंगी तब उन्होंने जवाब दिया कि करियर को लेकर कोई डेलान सेट नहीं की है क्योंकि मैं दूसरा बच्चा चाहती हूँ और उसके बाद ही कोई फैंसला करूंगी इसी के साथ ही आपको बताते चले कि मीरा राजपूत ने जब पहली बेटी को जनम दिया तब उनकी आलोचना करते हुए कुछ लोगों ने कहा था कि साहिद ने सिर्फ बच्चे पैदा करने के लिए मीरा से साधी की है उस वाक्त इस कपल ने उन आलोचनाओं का डट कर सामना क्या था साहिद कपू ने जुलाई 2015 में मीरा राजपूत से साधी की थी अगास्त 2016 में उनकी पहली बीटी मिसा का जनम हुआ नेक्स्ट नैन लाइफ नुजरूम रिपाउट